आद आप सहारा न्यूज नेटवर्क में आपका खेर मक्तम है आप देख रहे हैं आलमी सहारा खबरनामा लेकर हाजिर हूँ मैं मुई इशादा आप सबसे पहले एक रज़ा सुर्प्लों पर पीएम मोदी का हम बयान कहा अरबन नकसल और मुल्क दुश्मन अनासिर के हाथों में कॉंग्रेस जमू में प्रियंका गाधी ने बीजेबी को घेरा कहा एल जी के हाथों कश्मीरी मुखालिफ पॉलिसियन नाफिस कराए गई दिली सरकार ने राजधानी में आलूदगी पर कंट्रोल के लिए विंटर एक्शन फिलान किया तयार गोपाल राय ने पीश किया मनसुबा हिजबुल्ला के चीफ हसन नसरला की शहादत की हुई तस्दीख लबनान के चैंदर पर एंकर ने रोते हुए दी खबर हसन नसरला की शहादत पर एरान में सिया पर्चम लटका खामलाई ने कहा इसराइल से लड़ना हर मुस्लिम का फर्स हर्याना की हिसार में वज़िरासम नरेंदर मोदी ने अपनी इंतखावी तकरीर के दोरान कांग्रेस को अरबन नकसल और मुलकी दुश्मन ताकतों का आले कार करार दिया है मुलकी सबसे पुरानी सियासी पार्टी को मुलकी दुश्मन बताते हैं उन्होंने कांग्रेस पर कई इलजामात लगाए है आज की कॉंग्रेस अरबन नकसलियों के चंगूल में है मैं कोई ढकी छुपी बात नहीं कर रहा कॉंग्रेस के नेता विज़ेश जाते है तो किस से मिलते हैं ये उन लोगों से मिलते हैं जो बारत के दुश्मनों की बासा बोलते हैं कॉंग्रेस के इंटरनेशनल पार्टर वो लोग है जो दुनिया भड़ में भारत को बदनाम करने में जुटे हैं विज़ेश में जाकर कॉंग्रेस के नेता वही बासा बोलते हैं जो भारत का बुरा चाहने वालों को पसंद आती है आप भी सोचिए आखिर क्यों पाकिस्तान कॉंग्रेस का समर्थन करता है कॉंग्रेस की नीटियों को पाकिस्तान को पसंद आती हैं जो बात P.M. मोदी ने हरियाना में बोली तक्रीम वही बात उनकी काविना के वजीर करन रिज़जू ने गोहाटी में दोराई है करन रिज़जू ने कहा है कि हमारे देश को कमज़ूर करने के लिए एक भारत मुखालिप गिरौ है एक एको सिस्टम है जो भारत मुखालिप कहानी बनाता है उस एको सिस्टम ने जान बुजकर राउल गांधी को अपना चेहरा बनाया है देखे हैं आप एक चीज़ समझना होगा हमारा देश को कमजोर करने के लिए जो एंटी इंडिया का एक गैंग है एक एंटी इंडिया का नेरेटिब बनाने वाला एक एको सिस्टम है वो एको सिस्टम ने जान बुजकर के राउल गांधी को चेहरा बनाया वो राउल गांधी को यूज करता है कभी अमेरिका में बुला करके कभी इंगलेंड में कभी अस्ट्रेलिया कभी जम्मू कश्मीर जा करके कभी कही जा करके वो भारत को कमज़ूर करने का बात करते रहता यह एक एको सिस्टेम का इफेक्ट है देश के लोग जान जाएंगे सब को पता चल रहा है जम्मू के इंतखाबी जलसे में कॉंग्रिस की लीडर प्रियंका गांथी ने बीजेपी पर कश्मीरी मुखाली पॉलिसियां चलाने का इल्जाम लगाया है उन उन कहा कि कश्मीर के जाल पॉलिसियां बनाइय जा रही है वो बहरी लोगों के लिए है वहां केंडरे में मोधी जी अडानी जी और अमबानी जी को बढ़ा रहे हैं यहाँ आपके जी अपने मितरों को आगब बढ़ा रहे हैं माता वेश्णो जेनरल स्टॉर या रगुनात मार्टी मार्केट के जो कारोबार है उनको बढ़ावा कौन दे रहा है यह रिलाइंस रीटेल हर जगे जो खुल रही है वो तो कुपतेजी से बढ़ रही है आपके लगी बाहर ही है साथ तमाम जितनी भी पॉलिसियां जितनी भ बाहर के लोगों को दिये हैं आपको रेत आपकी रेत है आपकी बजरी है बाहर बेजी जा रही है आपको खरीजनी पड़ती है अपने घर बनाने के लिए तो उसका दाम महंगा होता है होता है कि नहीं आपको घर में छोटी सी छोटी मरमत करनी पड़ती है आप घबराते हो कि कैसे करेंगे कोई बिमार पढ़ता है घबराते हो इलाज कैसे करवाएंगे और यहां बाहर की सारी कंपनियां आकर सब कुछ लूट रही है दस मिनरल के प्लॉक्स है छपिस रेट के खनन सारे थेके बाहर के इनके मित्रों को दिये गए है बाहर की कंपनियों को ला ला कर आपके जितने भी छोटे कारोबार हैं उनको खतम किया जा रहा है आज भ्यंकर बेरोजगारी है यहां जम्मू में 65% सरकारी पद खाली है आप यहां बेरोजगार खड़े हो नौजवान हाथ उठा कर अगर मैं पूछूं कि किस किस को सरकारी नौकरी मिली है आप सब बोलेंगे नहीं मिली है चीफ एलेक्शन कमिशनर राजियू कुमार ने महराश में आएंदा SME इंतखाबात के तैयारियों के लिए मुंबई का दोरा किया इस मوقع पर उन्होंने बताया कि वो यहां सियासी पार्टियों के लीडरों और आला अफसरान से मिले हैं उन्होंने हमने इलेक्शन की तारीखों का इलान करने से पहले दिवाली दिवाली और छट पुजा जैसे तिवारों का खेया लखनी के लिए कहा है हमने सभी राजनीतिक दलों से मुलाकात की जिसमें सभी नेशनल पार्टीज थी रीजनल पार्टीज थी सभी स्टेक होल्डर से मुलाकात की जिसमें सारी एंफोर्स्मेंट एजन्सी जिनकी बारे में मैं विस्तरत रूप से आपको बताऊंगा all the district magistrates, commissioners of police, chief secretary, DGP all the senior officials who are responsible for creating facilities at the polling stations and also making arrangements we met all, we directed everyone about what is expected of them so let me first start with the political parties we met BSP, AAP, CPIM, Indian National Congress, NPP, MNS, NCP, NCP, SP, Shipsena, Shipsena UBT total 11 parties तो parties ने हमसे क्या कहा, पहले मैं ये आपको बताता हूँ so that what they wanted from us सभी parties ने almost पहले तो ये कहा कि दिवाली और देव दिवाली और चट की festivities है काफी festival season है आगे तो उसको ध्यान में रखकर ही चुनाओ की घोचला डेट्स की की जाए उन्होंने ये भी कहा और बड़ी सही बात कही कि चुनाओ की तारीक को सभ्ता के मद्ध में रखा जाए ताकि शहर के लोग छुटियों को आपस में मिलाके इधर उधर जाने की कुशिश ना करें दिल्ली सरकार की वजीर गोपाल लाए ने सर्गियों के दोरान दिल्ली में आलोदगी को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली सरकार का 21 निकाती विंटर एक्शन पिलान पेश किया है इस मौके पर दिल्ली सरकार का 21 निकाती विंटर एक्शन पिलान पेश किया है इस मौके पर उन्होंने दिल्ली में धूल को कंट्रोल करने के लिए 14 हिदायाद बताई है दिखें दिल्ली के अंदर सर्दियों में प्रोधन को नियंद्धित करने के लिए दिल्ली सरकार की तरफ से एकई सुत्री विंटर एकशन प्लान बनाया गया जिसको लेकर कि सरकार अपनी कारोजना आगे बढ़ा रही है ये जो प्रदूसन होता है सर्दियों में उसमें तीन मेजर फैक्टर हैं एक है डस्ट का प्रदूसन धूल प्रदूसन दूसरा है वेहिकल प्रदूसन गाड़ियों का प्रदूसन और तीसरा है बायो मास बर्निंग जो अलग अलग जगा से आग और धुआत हैं इनको फोकस करते हु इस दूल पदूफ़न को कम करने के लिए 14 सुत्री गाइड लाइन बनाई गई है जिसमें मुख्य तवर पर जहां भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसके चारों तरफ उची तीन की दिवार लगाना ग्रीन निट का उप्योग करना एंटी स्मॉग गन का वहां पर इस्टेबलिस करना उसके साथ साथ जो गाड़ियां आती जाती है उनकी धुलाई करना इस तरह के जहां पर डस्ट है पाने का छिर्काव करना मालवे को ढखके रखना इस तरह के चौधरी सुत्री जो गाड़ियां है आज हमने जारी किया है दिल्ली के लोगों से सभी प्राइवेट कमपणियों से सरकारी एजन्सियों से हमरा निवेदन है कि साथ तारिक से पहले अगर कहीं भी आपके साइट पे इसका वाइलेसन है तो आप इसको पूरा कर ले नहीं तो साथ तारिक साथ अक्टूबर से लेकर के साथ नॉम्बर तक एंटी डस्ट कामपेंड दिल्ली के अंदर चलाये जाएगा और इस कामपेंड के तहट तेरह भी भागों की पानसो तेइस टीमों का गठन किया गया है जो साथ अक्टूबर से फिल्ड में जाएंगी और जो वाइलेट करेगा उनके खिलाफ कारवाई करेंगा कॉंग्रेस ने हर्याणा में आएंदा एसनेमिल इलेक्शन के लिए इंतहावी मैशूर जारी कर दिया है कॉंग्रेस ने साथ गारंटियों के साथ 6,000 रुपे माहाना पेंशन देने 300 यूनिट मुफ बजली 500 रुपे में गैस रिंडर हर खातून को 2,000 रुपे इमदाद और पुरानी पेंशन स्कीम को लागू करने का वादा किया है जारखंट के वजिराला हेमन सोरे ने राची मेवल इंडिया मुस्लिम परसुनला बोर्ड के अरकान से मलाकात की है बोर्ड के वफद ने 6 एक्तूबर 2024 को राची के हज हाउस में होने वाली एक रोज़ा ताफुज रुखाफ कानफरस में शामिल होने के लिए वजिराला को मदू किया है मद्र प्रदेश के उजयन में भारी बारिश से मंदिर के पास के एक दिवार गिरने से दो लोगों की मौत हो गई है और दो अफराद जखमी हो गए हैं जिनका इलाच चल लहा है शारीद बारिश के सबफ शिप्रा नदी की सथे आप बढ़ गई है जिससे रामघाट पर छोटे मंदिर पानी में डूब गए है हम आप चार मरीज आये हैं और उसमसे दो ब्राटेट है और दो की इलाच जारी है यहां पर बागी और कुछी है अब हमारी पूरी टीम लगी यहां पर इंतिजार कर रही है जैसे महां से कुछ तीम आएगी तो उसको इलाच ट्रपर होगा कुछ रिफर करने जीसे उनकों को रिफर किया जाएगा सर अभी दो दिन से लगातार बारिश का मौसम जारी है बारिश हो रही है काफी इसकारन सिपरा का जलिस्तर काफी बड़ा हुआ है और हटर प्रदेश के हातरस में दूसरी किरास के टालिवेलम के गतल के मामली में पुलिस ने पांच मुल्जिमों को गरफतार किया है पुलिस ने से पूछ ताच कर रही है रियासती कमीशन बरायत फाल की रुकना अनीता अगरवाल ने कहा है कि अगर जाच में बली की बास सही पाई गई तो हम स्कूल की मनजूरी रद करने की सिफारिश करेंगे उन्होंने कहा कि एक घिनौनी वारदात है आपको बता दे कि इल्जाम है कि स्कूल के मेनेजर का बाप तंतर मंतर करता था उन्होंने बच्चे का खत्र इसलिए किया क्योंकि उनका मानना था कि बच्चे की बली देने के बाद उनका स्कूल और काम धंदा अच्छा चलने लगेगा मगतूल तालिव इल्म के बाप ने कहा है कि वो चाहते हैं कि खुसरवारों को फासी के सजा मिले और उनके साथ इनसाफ हो कि मैं पोहुंचने वाला हूँ तो वह से लेकरके मिरे बीटे को निकल गई ठिर हमने उनको और फॉन किया और उनको गाड़ी में पाए गए और उनको जो का जो बेटे का बैग था वो उनकी गाड़ी के था और उस समय जो है शोस समय में नहीं पाएगे होगा जिया मेरे बेटिकी जो है हत्या का हत्या जो पिए उसकी गला की गई है और इस तरीके से उसकी गले की हड़ी तक तोड़ दी गई है मुखा उसका पूरा कप्रा मांध करके उसके होट पूरे नीले पड़गे हैं तो बहुत ही ऐसे दर्दनाक इस तरीगे से इन दर्दनों उन्हों हत्या की गई है और इस हत्या साइध मैं इस समें भाबुक हूं बहुत ज़एाधा तो मैं यह चाहता हूं ऐसे दर्दनों को कम below कम फांसी की सजा मिलने का कम से कम काम हो और मेरे बच्चे के साथ इंसाफ हो और मैं ये चाहता हूँ कि इसको न्याय मिले हातरस मौमली में कॉंग्रेस रीडर सुपर्जिया श्रीनियत ने कहा है कि जब स्कूल में खुले आम भेर भाव किया जाएगा तारीख बदली जाएगी नफरत फ्लाई जाएगी स्कूलों में साइंस के जगा कुछ और पढ़ाया जाएगा तो ऐसे ही तंतर और जादू टोनी की आउती में हमारे बच्चे पढ़ेंगे मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि 21 सदी के भारत में 78 साल आजादी के बाद हम ऐसी चीज़े देख रहे है मुझे वाकई में यकीन नहीं हो रहा है कि एक स्कूल के बच्चे की इसलिए हत्या कर दी गई क्योंकि जादू टोना और तंत्र करना था स्कूल की प्रसिद्धी के लिए और इसमें स्कूल के ही पाँच लोग शामिन है जो तंत्रिक है वो प्रबंदक का पिता है हम अपने बच्चों को स्कूल इसलिए भेजते हैं कि वो पढ़े लिखें कुछ बने वो सुरक्षित रहें आज कौन सा बच्चा कहाँ पर सुरक्षित है मेरा अपना मानना है इसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई होनी चाहिए लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि पंडित नहरू ने आजाद भारत की नीव जो थी वो साइंस पर रखी थी टेकनोलोजी पर रखी थी और इसी लिए हमारे यहां के IITs, AIMs, AIMs के पढ़े हुए बच्चों ने दुनिया बदली तमाम बड़े-बड़े संस्थानों में हेड्स बने दुनिया के उसका बहुत फाइदा हुआ और आज ऐसा लगता है कि पिछले कुछ सालों में देश हमारा सदियों पीछे चला गया है ये अंद्व विश्वास, ये जादू टोना, ये तंत्र की स्कूल के बच्चे को मार कर प्रसिद्धी हासल करने की बात की जा रही है मुझे ऐसा लगता है हर व्यक्ति को सजग रखना है लेकिन इसी प्रवाव में ये भी कहना चाहती हूँ कि जब स्कूल में एवल्यूशन और पिरियोडिक टेबल की जगे गोड़बर पढ़ाया जाएगा जब स्कूल में खुले आम भेदभाव किया जाएगा जब स्कूल में एतिहास बदलना जाएगा नफरत पहलाई जाएगी बजाए की स्कूल में साइंस पढ़ाई जाए रिसर्च पढ़ाई जाए फोकस वो सब होना चाहिए तो स्कूलों में फिर ऐसी ही तंत्र और जादू टोने की आहुती हमारे बच्चे चड़ेंगे ध्यान देना चाहिए और ना ही मुझे इस पर कोई रध्य अमल देने की ज़रूरत है विक्रमा दित्यसी ने यूपी की योगी सरकार की तरहां का फर्मान जारी करते हुए रेस्टराम मालिकों से बोर्ड पर अपना नाम लिखने का होक में दिया था इस पर कॉंग्रेस के जनरल सेक्रेट्री केसी वेनु कोपाल ने उन से मिलकर उन्हें पार्टी लाइन से अलग नहीं बोलने की ज़ायद दी थी उन्हे पर का उचिक खातारी कर्चिक लिएज पर येढ बोलन्हें भी वेटरी की जी टोव। प्रिमादर प्रदेश सरकार में वजीर विक्रमाद इतिया सिंग ने भी कॉंग्रेस के जनल सेक्रेटी केसी वेनु कुपाल से मलाखात के बाद मीटिया से बात की निकल अच्छी बैठक हुई है मैं आदन्या हमारे जो पार्टी के राश्चनीता है वेनु कुपाल जी उनसे मिला हूँ और बहुत से मुद्दों के उपर चर्चा हुई है हिमाचल के संदर्व में और निश्चत तोर से जो ये पूरा मसला था इस विशे में भी मैंने उनसे बात करी है और मैंने उनको पूरा विश्वास दिया है कि जो पार्टी का डायरेक्टिव है उसको फॉलो करना ये हमारा परमदायत्व है हमारी जिम्मबारी है और हम निश्चत तोर से पार्टी के करमट सिपाई है और उसको फॉलो करना हमारा परमदायत्व है जिम्मबार था, उसको ठीक करने के लिए सरकार पूरे तरीके से प्रयास कर रही है, मुखे मंतरी जी प्रयास कर रहे हैं, और जो ये एक वेंडिंग जोन्स का इसमें मसला है, इसके लिए एक बॉड़ी भी कॉंस्टिटूट की गई है, जिसमें मल्टी पार्टी बॉड़ी है, वो इस च खुद का एक जो है वेंडिंग एक्ट बना हुआ है 2016 का, तो निश्चत तोर से वो आने वाले समय में कैसे उसको लागू करना है, किस तरीके से होना है, उसमें सब के विचार लिए जाएंगे, हम किसी की भावना को ठेस नहीं पुचाना चाहते हैं, हिमाचल प्रदेश दे के स्तानियों लोगों के से कनसरन ले में सरकार की जाया सूर्वार है, कि इसके उपर संकार मिलकर, पार्टी हाय करो कार एकर pré约 करे गी, कि हमाचल के हितों की रक्षा करना, और लोगों के कनसरन को एंडřिस करना, ये भी हमारा परमधायतवों बनता है, और इन दोनों से बा हिमाचल के लोगों की पैर्वी है हिमाचल के लोगों के हितों की रक्षा है उसको करना भी हमारा दायत वह बनता है ये बात मैंने पार्टी है कमान को आदरनिया वेनुकुपाल जी को कही है और उन्हें उस बात को माना है स्विकारा है इतो इसके लिए में उनका धन्यवाद क है देखे जो यह विवाद खड़ा हुआ है उसके पीछे कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी हम यह चाहते हैं कि हिमाचल प्रदेश हमारी कॉंग्रेस की सरकार है वो निर्ने करेगी अब उन्होंने एक कमिटी भी बना दिया गठित कर दिया जिसमें व्रिश्ट लोग हैं वो लो के मताबिक किया जाएगा लेकित जो सरकार समयती ही पर उसमें वीपक्ष के भी लोग हैं जो सफ़ाश के हैं सबी से सलाव मशुरा करके सबी की सहमती लेकर हम आगे बढ़ेंगे और तब ही फैसल लेंगे बीजेपी की लीडर शहजाद पूनेवाला ने हिमाचल प्रिदेश के मामले को कॉंग्रिस का अंदूरूनी इंतशार खरार दिया और उनका कि कॉंग्रिस पार्टी हिमाचल प्रिदेश में दो टुकडों में तखसीम होती नजर आ रही है और ये लडाई सुखू बनाम व विक्रम अदित्या या सुकू बनाम प्रतिबा सिंग्जी नहीं है इस बार राहूल वर्सिस प्रियंक का नजर आ रहा है साफ سाफ जैसे ही विक्रम अदित्या सिंग्जी ने जो वीड़वहदर सिंग के बैटे हैं उन्होंने योगी मॉडल उत्तर प्रदेश के मॉडल को सराह और उसे हिमाचल में लागू करने की बात तो जो ही कॉंग्रस जो इसको सांपरदाइक कह रही थी वह फस गए और कॉंग्रस पार्टी ने लगातार राहूल गांदी के कैम्प से एक के बाद एक वयान दिक्रम अदित्याजी पर देना शुरू कर दिया आज केसी बिणों पाल जीने फार्टकार भी लगाई अपमानित किया हिमाचल के लोग देक रहें किकि कैसे कॉंगर्जव पार्टी उट कॉंट इंत्रेस्ट को जनता के इंत्रेस्ट नगान के इंतरुमें । अब तो दिराम जो एक मंत्री है उनके और धनी राम साइन शांदिल ने भी समर्थन कर दिया है विक्रम अधित्य जी का और कहा है कि मैं भी इस कदम के पक्ष में हूँ मतलब की राहूल गांधी कैंप से लगाता फटकार लगने के बाद ली प्रियंक का कैंप जो है वो सीधे सीधे कह रहा है कि हम तो अपनी बातों पर अडिग रहेंगे मतलब की तलवारे खिज गई है पर एक बात सपष्ट है कि वोट बैंक नीती पर चलते हुए कॉंगर्स प कश्मीर के डूरू एसमिली हलके से कांग्रिस कुमिदवार घुलाम एहमद मीर ने अपनी इत्धादी नेशनल काउन्फरंस के इंतखावी मनशूर पर अपना मौकिप मीडिया के साथ में वाज़े कर दिया है उन्होंने कहा कि अलागाए पार्टियों को अपना मनशूर हो देखे रिजिनल पार्टियों का अपना मैनिफेस्ट हो है वो तब भी उनका था जब वो बाज़पेजी के साथ में हकूमत में थी अगर पी डी पी आईस 370 की बात रख रहे हैं वो कल तक बाज़पेजी इनके साथ मोधी साथ थे तो जब वो उनके साथ जाते हैं तो अमीन और जाब्स का राइट इसके लिए हम फाइट करेंगे ये जमु किश्मीर के लोगों का हाक है नेशनल कॉनफरंस के लीडर उमर अब्दुल्ला ने भी बीजेपी के लजामात का जवाब दिया है क्या कहा उन्होंने आईए सुनते हैं बीजेपी के तरफ से नेशनल कॉनफरंस के तरफ ये नेशनल कॉनफरंस पर ये ज़ाम लगा था कि हम सरेंडर्ड मिल्टरंट्स का इस्तिमाल अपने एलेक्शनों में कर रहे हैं अब हो मिनिस्टर साब कहते हैं कि वो इन्हीं लोगों से बातचीत करने के लिए तयार हैं अगर वो इनसे बातचीत करने के लिए तयार हैं तो फिर अगर वो हमारे प्रोग्रामों में आजाते हैं बरी बात क्या है? कहीं न कहीं तो बीजेपी klaffy बان्फी से है इसलिए वो बाखी मिलक में यह कहती है कि यहां आतेंगबाद के लिए पाकिस्तान कसरवार है लिए जमूर कष्मीर में आके कहते हैं कि यह तन तेन परिवार जो है यहां आतंगबाद के लिए कसुरवार है वो पहले ये तैय करें कि आप जम्हू कश्मीर में आतंगबाद के लिए कसुरवार है कौन फिर हम आगे बात करेंगे दिल्ली में कांगरिस ने मुझाहिद आजादी शहीद भगस सिंग की याद में जलूस का निखात किया लाजवत नगर में शहीद भगस सिंग चौक से निखाले गए इस पैदल जूरूस की खयादत पार्टी के कौमी सेक्रेटी अभी शेगदत ने की मैं अभी शेगदत हो नहीं ने बहुत पहले शईद भगस सिंग्च चौक बनाया था और हर साल याँ शईद भगस सिंग का जन्मत से बनाया जाता है और आज हमारे बीच में शहीद भगस सिंग की परिवार सिंगे जो सगे भाई के जो होते हैं वो भीच में आ रहे हैं जम संकल्ब लेंगे मेला के समान का लबनान ने हिजगुला के रहनुमा हसन नसरला की शहादत के तदीक कर दी है हिजगुला के हेड़ कौटर पर इसराइल ने जुम्हे की रात 85 टन के बंबर साय थे इस हमले में इसगुला के दो सीनिर कमांडर फौरी तोर पर शहीद हो गए थे जबके इसगुला के चीफ हसन नसरला के बारे में कोई हतमी खबर नहीं थी सनी जर को बिलाखन उनकी शहादत के तदीक हो गई लबनानी चैनल पर एंकर ने रोते हुए यह खबर दी इज नाल सय्डिए लगद फफफवद है लुट लगवव भर ऴॉजजद सम्याद Together ना लगा दिफार नाम बुस्ल्टीन अलवा अकेरबएब ना लगा सैड उष्यद शुहदा उख लाजी पे लिए लिए आजी दिस्ट शहादत के गम में इराप ने तीन दिन के सोग का एलान किया है जबके एरान के शहर मशध में इमाम अली रजा के रोजे पर सोग की अलामत के तोर पर सिया पर्चम बलंद कर दिया गया है इरानी वजारत खारजा ने अलान किया है कि शहीत हसन असला के अजीम मकसद बैतल मकदस की आजादी को हर थीमत पर हासल किया जाएगा जबके एरान के सुप्रियन वीडर आयतुल्ला खामलाई ने ऐलान किया है कि अब इस्बूल्ला की हमायत में इसराइल से लड़ना हर मसल्मान पर फर्ज हो गया है हमास के असकरी यूनिट अलकसाम प्रिगेट के तरजमान अब उब इस्बूल्ला के चीफ हसन नसला की शहादत पर रंजगम का इज़ार किया है पी एम मोदी का हम बयान कहा अर्बन नकसल और मुलक दुश्मन अनासिर के हातों में है कॉंग्रेस जमू में प्रियंका गानी ने बीजेबी को घेरा कहा अलजी के हाथों कश्मीरी मुखालिफ पॉलिसियान नाफिस कराए गई दिली सरकार ने राजधानी में आलूदगी पर कंट्रोल के लिए विंटर एक्शन फिलान किया तयार गोपाल राय ने पीश किया मनसुबा हिजबुल्ला के चीफ हसन नसरला की शहादत की हुई तस्दीख लबनान के चैंदर पर एंकर ने रोते हुए दी खबर हसन नसरला की शहादत पर एरान में सिया पर्चम लटका खाम नहीं ने कहा इस्राइल से लड़ना हर मुस्लिम का फरस खबनामी में भी इतना ही जासत दीजिए आदा सारा कुड़ा